Hello students, I hope you all are fine and well. Now be ready for an English grammar. Today we are going to start our topic prepositions. आज का हमारा जो topic है वो है prepositions. Now be ready. Let's get started. First of all we see the definition of preposition. ये preposition की definition हम जब part of speech का वीडियो कर रहे थे तब भी उसके अंदर भी हमने देख लिया है पर आज मैं ये repeat कर देते हूँ. अब preposition is a word और group of words यानि की एक word भी होता है और एक word से ज्यादा दो से ज्यादा भी कहीं बार होते हैं. That shows the relationship of a noun or pronoun to some other word in the sentence. अब pronoun और noun का relationship क्या है जो दूसरे words है sentence में उसके साथ ये दर्शाने के लिए हम preposition यूज करते हैं. यहाँ पर कुछ prepositions सारे तो नहीं लिखे मैंने पर कुछ जो main main prepositions होते हैं. उसके मैंने आपको यहाँ पर Hindi meaning लिख के दिये हैं जो आपको अपनी note में note down कर लेने हैं. फिर्स्ट है ओफ अब ओफ preposition का मतलब क्या होता है का के की उसका उसके वो सब के लिए of use होता है. फिर है from यानि की say अब उससे के किसी के साथ say के related सबंदर साने के लिए हम from use करते हैं. फिर of से अलग किसी भी चीज से जो दूसरी चीज है या कोई भी व्यक्ति से दूसरी व्यक्ति अलग है तो फो दर्शाने के लिए हम use करते हैं of. fourth one is between अब दो जन के बीच में कोई चीज है या कोई बात है वो explain करने के लिए हम between यूज़ करते हैं दो के बीच में अब देखिए fifth one है वो है among तो among कब यूज़ होता है जब तीन या तीन से ज्यादा के बीच में कोई चीज डिस्ट्रिब्यूट करनी है या कुछ भी है जो ऐसी चीज है जो डिस्ट्रिब्यूट करनी है या कोई बात है तो वो जब तीन से ज्यादा लोग होते हैं उसके बीच में होता है तब आता है among और जब दो जन के बीच में कुछ भी distribute करने का होता है तब आता है between Sixth one is about यानि कि के करीब किसी चीज की करीब कोई है तो उसको दर्शाने के लिए about यूज होता है और about और कभी यूज होता है कि के बारे में किसी चीज के बारे में हम बात कर रहे होता है I am talking about pan यानि कि मैं pan के बारे में बात कर रहा हूँ तो ये सब जो preposition है about के बारे में भी हम use कर सकते है And the eighth one is around यानि कि के आसपास किसी चीज के आसपास की अगर हम बात करें तब हम around preposition यूज करते है अब देखिए around और round में confuse मत हो न Round यानि कि के चारो तरफ किसी चीज के चारो तरफ की जब हम बात करते हैं तब हम round use करेंगे और किसी चीज के आसपास की हम बात करते हैं तब हम around use करें As an example There are many trees around me तो यहाँ पर आएगा मेरे आसपास कहीं सारे trees है तो इसके लिए आएगा around फिर tenth is to, two words यानि कि के प्रती and two और two words कब भी use होता है की और के लिए भी use होता है किसी चीज की और ट्वेल्थ देखते हैं on यानि कि किसी चीज के उपर और touch होकर यानि कि टेबल पे जो book है वो टेबल से touch हो रही है book इसलिए आएगा on और above और over कब यूज होता है देखिए किसी चीज के उपर और touch न होकर कोई चीज हमारे उपर है पर वो touch कर नहीं रही है तो यहाँ पर आएगा over या above फिर over कब यूज होता है किसी चीज के उपर और गतिशी लवस्ता में यानि कि वो जो चीज है वो movement कर रही होती है तब आएगा over अगर वो कोई movement नहीं कर रही और हमसे touch भी नहीं हो रही तो आएगा above और वो हमारे उपर है और movement भी कर रही है यानि कि हलन्चलन भी कर रही है तो आएगा over फिर आता है by यानि कि के द्वारा मेरे द्वारा ये चीज हो रही है कि वो कुछ ऐसा example देना हो तो भी हम by का use करते हैं 16th by अब देखिए व्यक्ति के निकट यानि कि pass जब किसी व्यक्ति के pass के भी हम बारे में बात कर रहे हैं तब भी by आता है अब देखिए at कब use होता है किसी जग़ के pass अब हम किसी जग़ के पास होते हैं तो हम बोलते हैं कि I am at station या कुछ भी ऐसा example हो जब at use होता है तो वो हमें किया describe करता है कि किसी जग़ के pass फिर through तो say होकर यानि कि हम जब कहीं भी बार जाते हैं तो हम बोलते हैं कि I am going through तो हम जब उस चीज से होकर निकलते हैं अंदर की तरफ से तो क्या आएगा through and by का भी meaning होता है say होकर पर बाहर की तरफ से ठीक है अब clear हो जाएगा कि through से होकर अंदर की तरफ से के लिए यूज होता है और by कब होता है जब हम बाहर की तरफ से पसार होते हैं यानि कि बाहर की ओर से निकलते हैं तब हम by यूज करते हैं और किसी चीज की अंदर से हम निकलते हैं यानि कि road हो या कोई भी हो तब हम through use करते हैं and by एक और तरह भी use होता है कि parts of body के साथ कोई काम करना अब I write a letter by my hand तो हम यहाँ पर अपने hand का इसमाल करके letter लिख रहे हैं तो यहाँ पर भी by use by or till यानि कि तब तक particular time दिखाने के लिए till then, till 9pm या ऐसा कुछ हम जब explain करते हैं या describe करते हैं तब हम by या till का use करते हैं particular time के लिए 22 since यानि कि निश्चित समय के साथ से यानि कि तब से चल रही है और आज भी चल रही है यानि कि present और past भी हो सकता है कि तब से करकर मैं अब तक ये काम कर रहा था इसके लिए आएगा since particular time के लिए और from कब use होता है future tense के लिए निश्चित समय के साथ से यानि कि मैं ये काम 9 बजे से लेकर तब तब करूँगा यानि कि निश्चित समय के साथ से वो जब चल रहा होता है तब आएगा from अब देखिए आप since देख सकते हैं कि present और past में आता है और from है वो future tense में आता है दोनों का meaning same होता है सिफ tense के according वो use होते हैं अगर future tense होगा तो from आएगा और since present और past tense में आता है I hope you are clear कुछ examples देखते है Mary was sitting under a tree अब जो Mary है वो under a tree यानि की tree के नीचे बैठी है under यानि की नीचे I have a friend who lives in Spain अब मैं I have a friend यानि की मेरा एक friend है जो Spain में रहता है There are a tree beside the river अब जो tree है वो किसके बास है river के पास है यानि की beside यानि की के पास फिर Michael and Alex were hiding inside the wardrobe यानि की almari तो inside यानि की अंदर तो वो लोग almari के अंदर छुपे हुए थे The dog is in front of अब यहाँ पर देखे in front of इसमें एक word से ज्यादा है in front of यानि की के सामने तो the dog is front of the man जो dog है वो man के सामने खड़ा है The bond is between the two dogs अब मैंने आपको पहले ही बताया था between और among का difference तो यहाँ पर दो dogs की बात कर रहे हैं इसलिए आएगा between अब bond यानि की हड़ी तो जो हड़ी है वो दो dogs के बीच में है The rat dog is over the fire hydrant यानि की नॉल या कोई बंबा तो वो कहां है over अब आप आगे देख सकते हैं मैंने over preposition का आपको meaning बताया था आप बुक में पहले लिख लीजेगा फिर ये जो explanation है वो देखिएगा ताकि आपके पास उसके हिंदी meaning भी हो अब आप अपनी बुक में देखिए over में क्या है किसी चीज के उपर और गती शील अवस्था में यानि कि जो dog है वो movement कर रहा होगा और touch भी नहीं कर रहा होगा तो आएगा over and the next one is we spent a quiet evening यानि की शान्त evening at home अब at का meaning आप देख सकते हैं किसी जगह के पास तो उसने कहा quiet evening यानि की शान्त साम बिताई थी घर पे तो आएगा at किसी भी place के बारे में अगर हम बात करते हैं तो आता है at she looks at herself in the mirror अब वो खुद को किस के अंदर देख रही थी mirror in यानि की अंदर तो she looks at herself यानि की वो खुद को mirror के अंदर देख रही थी आज मैंने जो भी आपको करवाया है वो आपको लिख देना है ये हमारी extra exercise है इसलिए हमारे grammar book में ये available नहीं है तो आपको ये grammar में लिख के फिर इसको अच्छे से समझ लेना है next video में मिलेंगे तब हमारी जो general English course की grammar book है उसके according exercise देखेंगे तब तक आप ये लिख लीजेगा और अच्छे से याद भी कर लीजेगा next video में मिलेंगे तब तक goodbye heaven